चलिए आप गीता पे हात रखकर कसम खाईए कि आप जो भी कुछ कहेंगे सच के सवा कुछ नहीं कहेंगे ठीक है बुलाईए गीता को अरह बेवकूप हो क्या यार यह गीता पे हात रखकर कसम खाओ ओ सोरी माई बाप मैं समझ नहीं पाया लाईए लाईए ओ भाई सब इदा लाओ आप जो भी कहेंगे सच कहेंगे सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे हो गया जाओ अरह यार एकदम बेवकूप हो का ऐसा आप बोलो अरह सस्ते वकील मैं ही तु बोला हूँ अरे पुंजाब भाई जाओ आडर आडर जस साब ये कट घरे में खड़ा बेवकूप चूतिया सुवर जैसा अदमी असल में ये बहुत ही खतरनाग मुझरिम है इसने कद्दू सिंग को दिवाली वाले दिन बम फेकर जान से मारने की कोशिस की और ये मैं साबित करके पकार आडर जस साब इसमें क्या साबित कर्ना है उस दिन दिवाली तो सब पड़ाक का खोट रहे थे थे आम भी फोट दिए पड़ाकाई मैं पड़ाका क्या होता है पड़ाका नैंने हो का फटे थे यार तुम वखील कैसे बन गहें पोलते ही था है थीक है हम गलत बोलते हैं तुम कांशा इंस लओट यहां से अरे आतर था यार तुम लोग क्या पढांकि पढांक लगा तुम नीचे क्या देख रहे हो केस लड़ो अच्छा लड़े ठेक है तो मेरा सबसे पहले गवाह है मिश्टर पीके अब ये कौन है पीके मैं हूँ जट साब मैं हूँ ओकिल साब मैं हूँ अरा हाँ मालूम है नाचो मत हाँ तो मिश्टर पीके मेरे सवालों का सही सही उत्तर देना है आप अकील हो एलो अरे ये गुर्बक कम था जो दूसरा आ गया भान का के आए हो का आये अरे यार मैं यहां खाला हूँ अदालत में खाला कपड़ा पहना हूँ तो अकीली होंगा ना ये बात तो बिल्कुल गलत है हो सकता हो आप जादू गर हो या फिर हो सकता है आप अरे यार टीचर लोग काला कपड़ा इतनों लंबा नहीं पहनते हैं तो फिर आप जादूगर हो ना है ना है अरे यार मैं समझ नहीं पा रहा हूँ तुम लोग यहां केस लड़ने आ हो आम मदारी दिखाने आम सोरी माई लोड तो मिस्टर पीके आप अदालत को ये है मेरा दोस्त है जज साब कालिया मेरा दोस्त है वकील साब कालिया मेरा दोस्त है मेरा भाई है और पढ़ने हम लोग साथ जाते हैं और मेरा साथ कभी ने छोड़ता ौके जज खेलना जज कूदना हाँ जज मार करना अरो हायार है फेलना कूदना मार पीट करना और लटकियों को किटिनएप करना नहीं नहीं करते हैं पटाते हैं अरे यार अब क्या बताएं ऐसा एसा गवाए लोग डूड के लाते हैं यह गवाँ है कि गदा अरे यार तुई अपने डंड़ा पकड़ के सीधे खड़ा रहा हु यार हां तो मिश्टर आ लिगा नाम के साथ मत खेलना ओ सोरी तो मिश्टर कालिया आपके वकील कहां है यह समया हूँ हाँ तुझे साब पताएं क्या काम है अरे काम क्या क्या से लड़ोर क्या ओच अच्छा हाँ भूल गई मैं भी कितना पागल हूँ हाँ तु आप अदालत को यह बताहिए आपका पूरा नाम क्या है यह मेरा नाम क्या नोट दिया जाए नोट दिया जाए इसे नोट किया जाए तो कालिया जी आप अदालत को यह बताईए कि जिस दिन दिवाली था आप कौन-कौन से पढ़ा के फोरे थे उस दिन मैं सबसे पहले छचुन्दर जलाया था अरे जैसाब क्या जलाने पर एकी जगह गोल गोल नाचता है अबे वह चकरी है चकरी जलाया था और उसके बाद एक हाँ लाला चाप फोड़ा था और एक मिर्चा चाप और एक मूर्गा चाप अबे यार तू जब कद्दू के घर के तरफ गया था तो अहां को उसके पढ़ा का फोड़ा था अरे जस्ता वहां तक पहुशते पहुशते मेरे पास पढ़ा काई नहीं बचाता तो फोड़ूँगा क्या अरे ओडर मतलब अरे ओडर मतलब आपको क्या क्या चाहिए ओ अच्छा जस्ता दो बर्गर चार समोसे दो प्लेट चौमीन ताड़ा तुम दोनों अपना बखवास बंद करो और ना अब्जक्शन अब अब पीके ओजज है उसे अब्जक्शन बोला है फासी पे लटका देगा ए इदा देखो नाम क्या तुमारा पीके हा तो पीके यह जो सिर पे काटे हुगे है ना चिलवा दूंगा मुझसे अगर वो उची वाज में बात करेगा हाँ तो मिश्टर कालिया जी आप जब कद्दू सिंग के घर पर थे तो यह पीके ने क्या देखा वहाँ अब देखिया आप लोग से तो जूट नहीं बोलूंगा मेरे पास एक बंब बचा था उस समय पीके ने देखा मेरे हाथ में एक रसरी वालब बं था अब रसरी नहीं वे सुतली बं सुतली हाँ हाँ वही वही तो मैं सोचा कि अभी पीके मांग लेगा मेरा बं मैं जल्दबाजी में आग लगा कर पीछे फेक दिया अब मुझे क्या पता मेरे पीछे कद्दू बैड़कर ओल छिल्ला है अच्छा इसका मतलब आपने जान भूच कर बं पीछे नहीं फेका था चलिया ठीक है मैं मानता हूँ कि बं फेकते वक्त पीछे आपने नहीं देखा था तो इस से साबित क्या होता है यही कि मिश्टर क अगर कालिया ने कद्दू सिंग को जान से मारने की कोशिस करता तो बं उसके घर में फेकता ना की पीछे क्या क्या मतलब त्या जैसा बबापी बोलिए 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 किलो केस जीत गए हम लोग चलो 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 आपको नहीं पता है यह लोग जान से मारने की कोशिस की थी कद्दू सिंग को आपको क्या मानून अब जानते हैं ऐसा नहीं हो सकता प्यस्माई जीते